Assalam viewers, मैं हूँ Rozeena Mazhar और आप देख रहे हैं food lover's. आज मैं अपने प्यारे प्यारे व्यूवर्स के लिए रमज़ान स्पेशल डिज़र्ट लेके आई हूँ। तो बगैर टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हमें चाहिए एक प्यारी सी कढ़ाई। इसमें हम ऐड कर देंगे डेढ़ मग दूध का, तो फुल फैट मिल्क है। इसको हम सबसे पहले करेंगे बॉयल। तो दूध जैसे ही पकना बॉयल आएगा इसमें, इसको पकाएंगे एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। तो ये देखें दूध जो है वो पकना स्टार्ट हो गया इस टाइम पे। इसमें काफ़ी सारे बॉयल भी आ गए हैं और इस टाइम पे हम इसमें ऐड कर देंगे तकरीबन एक छोटी प्याली मेरे पास है चीनी की, चीनी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से चीनी ऐड करें, जितना आपको मीठा चाहिए उस हिसाब से। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि चीनी जो है मेल्ट हो जाए। और बर्तन को साइड से अच्छे से साफ़ किया करें जब आप खाना बनाते हैं, तो इससे इंसान की नफासत ज़ाहिर होती है। तो साथ ही अभी एक स्पेशल इंग्रेडिएंट आएगा, वनीला custard है। इसके दो दो चम्मच जो हैं उनको मैंने अच्छे से दूध में मिक्स कर लिया है और इस टाइम पे हम ये सारे दूध में इसे मिक्स कर देंगे और इसको तेज़ी से हिलाएंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। तो ये देखिए आपने इसको बहुत अच्छी तरह मिक्स करना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाया करे। तो ये देखिए हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी। तो इस टाइम पे हमने इसको कर लिया जी ठंडा, ये ठंडा हो गया है और इसमें मैं मिक्स करूँगी एक बहुत अहम चीज़ जो कि है फ़्रेश क्रीम। इसमें ऐड कर देंगे इस टाइम फ़्रेश क्रीम और तकरीबन ये एक डिब्बा है पूरा फ्रेश क्रीम का, ठीक है। ऐड करके इसको अच्छी तरह से मिक्स करने हैं ताकि लम्स ना बने। तो चलें इसको मिक्स करते हैं। अच्छा, जो लोग कहते हैं जिनको समझ नहीं आती मीठे में हम क्या बनाएं, वो एक बार ये वाली डिश ट्राई करें। आप यकीन करें बहुत मज़ा आएगा, सब आपकी तारीफ़ करेंगे, ये बहुत मज़े का custard बनेगा। तो एक बार ट्राई लाजमी कीजिएगा इसी तरह से। तो ये देखिए नेक्स्ट अभी हम करेंगे इसकी टॉपिंग चॉपिंग करेंगे, इसमें फ्रूट्स वगैरह मिक्स करेंगे। रमज़ान में वैसे भी माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा फ्रूट्स आ जाते हैं, काफ़ी टाइप्स के फ्रूट आ जाते हैं, तो वो भी आप मिक्स कर सकते हैं। इसमें आपकी पसंद का कोई भी फ्रूट है आप इसमें मिक्स कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। सबसे पहले मैं इसमें खजूरें डालूँगी, खजूरें लंबाई में कट की हुई हैं बारीक। साथ ही इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी किशमिश है। किशमिश को याद रखिएगा हमेशा वॉश करके ऐड करना है। साथ ही इसमें जाएंगे एप्पल तो और साथ ही इसमें जाएंगे बनाना। इन सब चीज़ों को, इन सब फ्रूट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो चलें जी, इनको करते हैं मिक्स। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अच्छा, तो एक तरफ मैंने ना बाज़ार से जेलेटिन मंगवा के तो उसकी मैंने थोड़ी सी जेली बनाई है, तो हम उसकी भी टॉपिंग करेंगे, वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले तो हम इस पे लगाएंगे बादाम। तो ये देखिए माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लुक आ रही है। और इस पे मैं डाल दूँगी जेली। तो आप चाहें तो जितनी मर्ज़ी ऐड कर सकते हैं, मुझे बस कुछ पीसीज ही ऐड करने थे। तो साथ ही उस पर मैं हल्का सा ऊपर स्प्रिंग कर रही स्प्रिंकल कर रही हूँ इस पर ड्राई कोकोनट। आप देखिए माशाल्लाह कितनी प्यारी लुक का ये बिल्कुल जेलीज ऐसी हो गई हैं जैसे ऊपर स्नोफॉल हो रही है। <laughs> तो ये देखिए, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें। अपनी दुआओं में याद रखा करें, मेरी रेसिपीज़ को फॉलो किया करें, मुझे फ़ीडबैक लाजमी दिया करें, कमेंट्स किया करें, बताया करें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो नेक्स्ट हम मिलेंगे एक बहुत ही प्यारी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखें, मेरी रेसिपीज़ को ट्राई करें और मुझे बताएं। तो जी ये देखें, फ़ाइनल लुक भी देखते जाएं कैसी लग रही है आपको। तो नेक्स्ट मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।